जैसे अपीजमेंट की पॉलिसी या अपीजमेंट की पॉलिटिक्स कहाँ से शुरू हुई, ये दिवंगत महात्मा गांधी राष्ट्रपिता उन्हीं से शुरू हुई। ये हिपोक्रेसी कैसे चलेगी? ये हिपोक्रेसी मैं मेरे बच्चों को नहीं दे सकता राष्ट्रपिता के शब्दों के नाम पे। मुझे एक सबल समाज में ही अहिंसा के धर्म और सिद्धांतों का पालन होता दिखता है। आशीष जी, यदि आप सबल हैं, यदि आप सक्षम हैं, ये समाज ताकतवर है, मेरी बच्ची को मुझे हिंसक नहीं बनाना, पर मेरी बच्ची को आत्मरक्षा के लिए भी जागृत ना करूं क्या?
CityLive, a platform to sharing your thoughts.
नमस्कार, Citylive dialogues में मैं ashish kulshresta आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का दिन है 2 अक्टूबर। 2 अक्टूबर के विषय में मुझे ज़्यादा कुछ बताने की आवश्यकता नहीं, पूरा देश और हमारा तो राज्य पूरा सप्ताह मना रहा है। 2 अक्टूबर महात्मा गांधी की जयंती है, 150 साल उनके जन्म को पूरे हो गए हैं, जिसकी खुशियां पूरा देश मना रहा है और साथ-साथ उसकी खुशियां हमारा राजस्थान में हफ्ता के रूप में मनाई जा रही है। आज Citylive dialogues के अंदर हमारा विषय ये नहीं है कि महात्मा गांधी की जन्म शताब्दी मनाई जानी चाहिए या नहीं, पर हमारा विषय है कि महात्मा गांधी का उपयोग कब तक और कहां तक होता रहेगा। महात्मा गांधी के साथ-साथ मैं ये भी बता दूं कि आज 2 अक्टूबर को इस देश में एक और लाल भी जन्मा था, शायद उसके पोस्टर भी आपको कहीं ना कहीं देखने को मिले हों, और वो थे लाल बहादुर शास्त्री। लेकिन आज का हमारा विषय वो नहीं है, क्योंकि जो चल रहा है उसी पे हम चर्चा करेंगे, और जो चल रहा है वो है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के विषय में बात करें तो महात्मा गांधी इतना चल रहे हैं कि लोगों की कई हजार करोड़ की पिक्चरें बन गईं। आज का हमारा विषय है कि महात्मा गांधी के विचार वो सिर्फ बेचने के ही काम आएंगे या आज के इस युग में वो विचार प्रासंगिक भी हैं। आज की इस युवा पीढ़ी के लिए उन विचारों की क्या कीमत है।
CityLive, a platform to sharing your thoughts.
तो आज इस विषय पे चर्चा करने के लिए हमने हमारे साथ हमारे साथ दो पैनलिस्ट मौजूद हैं। एक हैं मेरे सीधे हाथ की तरफ बैठे हुए jai ahuja जी। jai ahuja जी के विषय में आपको बता दूं, ये प्रेसिडेंट हैं, निमिकेतम नाम की एक संस्था चलाते हैं जो भारत में रिफ्यूजी हिंदूज हैं जो पाकिस्तान से आते हैं उनके लिए काफ़ी स्तर पे काम कर रहे हैं, Social Activist हैं। आप इनको बड़ी आसानी से सोशल मीडिया पे जाके ढूंढ सकते हैं, ये अवेलेबल हैं। और साथ ही ये एक एंटरप्रेन्योर हैं, व्यापारी हैं और बड़ी खूबी के साथ में ये अपने दोनों तीनों काम चला रहे हैं। तो इनसे हम चर्चा करेंगे। और साथ-साथ मेरे साथ मौजूद हैं अशोक राय जी। Ashok Rahi जी जो हैं वो एक व्यंग्यकार हैं, एक बहुत बड़ा नाम है थिएटर के अंदर राजस्थान के। तो आइए इस परिचर्चा को, इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आज का हमारा विषय बड़ा सिंपल और आसान है कि महात्मा गांधी कब तक इस प्रकार बिकते रहेंगे, महात्मा गांधी के विचार प्रासंगिक हैं या नहीं। सबसे पहले आज हम शुरुआत करते हैं Ashok Rahi जी के साथ में और राही जी से जानने का प्रयास करते हैं कि महात्मा गांधी के विचार आज के युग में कितने प्रासंगिक हैं। राही जी।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि विचार कोई प्रोडक्ट नहीं होता है, कोई साबुन नहीं होता है, कोई मक्खन नहीं होता है जिसको कि बेचा जा सके। विचार एक थॉट लेवल पे मनुष्य के मस्तिष्क में चलने वाली और समाज को बदलने वाली एक प्रक्रिया होती है। सवाल गांधी के विचारों का ही नहीं, बहुत सारे विचार हमारे इस देश में आए हैं और बहुत से ऐसे विचार भी आए हैं जो गांधीवादी विचारधारा के विपरीत हैं। हर विचार का अपना महत्व है। जहां तक गांधी का सवाल है तो हमको ये इस बात पे बहुत विचार करना चाहिए, इस बात को भी सोचना चाहिए कि जिस आदमी का जन्म 150 वर्ष पहले हुआ और जो आदमी को मरे हुए, जिस मनुष्य को मरे हुए 70 बरस हो गए, तो बावजूद उसके हम गांधी की प्रासंगिकता पर आज यहाँ बैठकर बात क्यों कर रहे हैं? इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि गांधी आज इस देश में सबसे ज्यादा जरूरी हैं। और मैं राजनीति की बात नहीं कर रहा, देखिए राजनीतिकों ने गांधी को किस तरह उपयोग किया है या दुरुपयोग किया है वो एक अलग प्रश्न है, लेकिन सवाल यह है कि इस देश के लिए गांधी क्यों जरूरी है। और दो तीन बातें हम आज के परिप्रेक्ष्य में अगर उनसे, उनके ऊपर विचार करेंगे तो हमको स्पष्ट हो जाएगा। देखिए, गांधी ने कहा था कि सत्य बोलिए। आज हमारे समाज में हो क्या रहा है कि सब सच से मुंह चुराने लगे हैं। जो नेता हैं, जो बड़े नेता हैं, जिनके ऊपर हम अपना अप, अपना भविष्य, अपने अपने बच्चों का भविष्य सौंपते हैं उनके हाथों में, जिनसे हम कुछ आशा करते हैं कि ये परिवर्तन करेंगे, वहां पे भी हमको मालूम पड़ता है कि ये तो असत्य के सहारे चल रहे हैं। गांधी ने कहा कि अपरिग्रह का सिद्धांत मानिए कि कम से कम जीवन की आवश्यकताओं में अपना जीवन चलाइए। गांधी ने वस्त्र पहनना छोड़ा, गांधी ने चीजों का उपयोग, छोटी से छोटी चीज का उपयोग करना शुरू किया। वो क्यों किया?
वो इसलिए किया था कि वो इस देश को जानते थे, वो जानते थे कि इस देश के नागरिकों के पास इतनी संपत्ति नहीं है, इतनी इतने संसाधन नहीं है कि वो धोती भी पहन सके, तो उन्होंने अपनी धोती पहनना छोड़ दिया।
सर, पर आपको नहीं लगता कि आज कहीं ना कहीं परिस्थितियां बदल गई हैं? आप बात कर रहे हैं महात्मा गांधी ने कपड़े पहनना छोड़ा क्योंकि धोती के भी देशवासियों के पास पैसे नहीं थे। लाखों करोड़ रुपए के तो सर स्कैम हो जाते हैं आज की डेट में। आपको नहीं लगता कि परिस्थितियां बदल, मैं पकड़ लेता हूँ सर।
देखिए, लाखों करोड़ के जो स्कैम हो रहे हैं उसके लिए भी अगर हम महात्मा गांधी को जिम्मेदार ठहराएं,
नहीं, हम यहाँ पे जिम्मेवारी की बात नहीं कर रहे सर, हम बात कर रहे हैं कि क्या महात्मा गांधी जी के जो विचार हैं उन विचारों में कहीं किसी प्रकार की कोई कमी नहीं, विचारों के अंदर कहीं किसी प्रकार की कोई दो राय नहीं, पर महात्मा गांधी के विचार आज के युग में सेट होते हैं क्या? आपने ये कहा कि महात्मा गांधी जी की, अभी आपने कहा था कि एक विचार है सर, आज तो बिक ही विचार रहा है। क्या महात्मा गांधी की आवश्यकता हमारे देश को केवल और केवल इसलिए है क्योंकि आसानी के साथ में राजनीति की जा सके?
देखिए, फिर मैं बात करूंगा कि महात्मा गांधी के विचारों का सबसे ज्यादा जो दुरुपयोग किया गया है वो राजनेताओं ने किया है, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं है। और उन्होंने धीरे-धीरे गांधी को इतना दुरुपयोग किया कि आज हमको यहाँ बैठ के इस बात पर चर्चा करनी पड़ रही है। जहां तक आप आपने जो बात कही कि आज सम, समाज में परिवर्तन हो गया, हमारे देश में समृद्धि भी आ गई है, लेकिन बावजूद इस बात के ये भी देखिए कि हमारे देश में कितनी भीषण गरीबी है।
राय जी ने एक बहुत अच्छी बात कही कि साहब गांधी जी ने कहा था कि सच बोलना चाहिए, और आज का हमारा समाज जिस तरीके से बदलाव में आ रहा है उसके अंदर एक चीज़ बहुत शानदार हो गई है, वो ये कि जैसे जैसे आदमी ग्रो करता है वो इतना ग्रो कर जाता है, इतना ज़बरदस्त पॉलिश हो जाता है कि वो अच्छा बोलना शुरू कर देता है और सच्चा बोलना बंद कर देता है। मेरे साथ में jai ahuja हैं, आइए उनसे जानते हैं कि उनके इस विषय पे क्या विचार हैं। साहब, राय जी ने अभी आपके सामने कहा कि महात्मा गांधी एक विचार है और महात्मा गांधी जी जो है उनको इस देश की आप देश को महात्मा गांधी की आवश्यकता है। आपका इस विषय में क्या कहना है?
आशीष जी, महात्मा गांधी एक विराट विराटतम व्यक्तित्व हैं, इस पर तो कोई शंका मुझे नहीं लगता भारत या विश्व के किसी भी कोने में किसी भी व्यक्ति को होगी। उनके व्यक्तित्व की विराट होने को लेकर के पूरा समाज इस पे कोई दो राय मेरे हिसाब से नहीं रखता होगा। अब रही बात कि विचारों में प्रासंगिकता, तो कुछ चीज़ें उनकी बहुत अच्छी हैं, जैसे अपरिग्रह की बात कही राही साहब ने, तो आज के समय की एक बहुत बड़ी समस्या है कि व्यक्ति की सांसारिक इच्छाएं इतनी अधिक हैं कि उसको और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए, जबकि हमारे जो बड़े हैं वो कह गए हैं संतोषी सदा सुखी, यानी आप अपने उपलब्ध साधनों में यदि जीना सीख जाएंगे तो आपको जो भौतिक समय के दुख हैं, कष्ट हैं, वो महसूस नहीं होंगे। इस पर तो मेरा कोई मतांतर आदरणीय स्वर्गवासी महात्मा गांधी जी से, राष्ट्रपिता महोदय से नहीं है। मेरे विषय कुछ दूसरे हैं। मेरे दादाजी उन्नीस सौ सैंतालीस में खाली हाथ नंगे पैर ऐसी धरती से आए थे जो धरती सभ्यताओं की जननी मानी जाती है, सिंध। सिंधु घाटी सभ्यता oldest civilization, finest civilization of globe है। इस पे मुझे नहीं लगता दुनिया में किसी को भी शंका होगी। जिस सिंधु नदी के किनारे वेदों की रचना हुई, मैं उस सिंधु नदी के किनारे से आए हुए लोगों का उत्तराधिकारी हूं। लेकिन gandhi जी ने अपने समय में जो अपीजमेंट या तुष्टिकरण का खेल खेला, वो घुन बन के इस देश को खा रहा है। जैसे मोहम्मद अली जिन्ना ने 1938 में इस बात पे ऑब्जेक्शन किया कि वंदे मातरम नहीं कहना चाहिए आज़ादी की लड़ाई में, ये इस्लाम विरुद्ध है। उस बात को एक्नॉलेज करते हुए gandhi जी ने वंदे मातरम के गायन पे कांग्रेस के कार्यक्रमों में प्रतिबंध लगवा दिया। उसी को आगे बढ़ाते हुए 1940 में जो मैनिफेस्टो कांग्रेस पार्टी ने निकाला, उसमें बाकायदा ये कहा गया कि कांग्रेस के लीडर अपनी स्पीचेस में वंदे मातरम शब्द का प्रयोग नहीं करेंगे। ये मां को मानने वाली संस्कृति के वारिस हैं हम लोग, या हम हम वो लोग हैं जो गाय को रोटी देते हैं, हम वो लोग हैं जो चींटी को दाना देते हैं, हम वो हैं जो प्रकृति को मां मानते हैं, हम वो हैं जो नदियों को मां मानते हैं। मां को मानने वाली संस्कृति स्वाभाविक रूप से अपने राष्ट्र को, अपनी धरती को मां मानती है। तो gandhi जी ने एक सेक्ट को अपीज करने के लिए ये कह दिया कि वंदे मातरम नहीं बोलेंगे। gandhi जी अब नहीं रहे तो जो नहीं रहते उनके लिए आदर सम्मान होना चाहिए। फिर भी मेरे मन में ये पीड़ा है कि अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ाई में पूरे भारत का हिंदू मुसलमान एक प्लेटफॉर्म पे, एक जाजम पे आ गया था और सभी को अपने देश को उनके जालिम पंजों से मुक्त कराना था। उसी समय फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जब आज़ादी का आंदोलन परवान पे चढ़ रहा था, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ओटोमन एम्पायर के राजा के विरुद्ध यूरोपियन देशों ने युद्ध छेड़ दिया और उसी के जनरल को सपोर्ट कर दिया। तो जो इस्लाम की खलीफा परंपरा है कि खलीफा जो है वो सक्सेसर है मोहम्मद साहब के बाद के धर्मगुरु और राजा के रूप में, तो भारत के अंदर भी मुस, कुछ मुसलमानों ने खलीफा की सल्तनत को न गिराया जाए और गोरे जो खलीफा के साथ में कर रहे हैं, खलीफा को मारने के लिए जो युद्ध कर रहे हैं वो गलत है, और खलीफत बचाने के लिए जो आंदोलन हुआ उसमें निरी पचास हजार हिंदुओं की हत्या कर दी गई, जबकि हमारा यूरोप और खलीफा के बीच में हो रही लड़ाई से कोई लेना देना ही नहीं था। और gandhi जी ने, मुझे ताज्जुब है इस बात का, gandhi जी ने उस आंदोलन को खुला समर्थन दिया। वो एक जगह थी जहां हिंदू मुस्लिम भाई भाई की तरह रह रहे थे, उनके मन में पहली बार पाकिस्तान का अंकुर फूटा, उनके मन में पहली बार यह हुआ कि हम अलग हैं और हिंदू अलग हैं। वहां से भारत की भाईचारे की परंपरा को बड़ी ठेस लगी, उसकी परिणति के रूप में पाकिस्तान बना, लाखों हिंदू बेघर हुए और हमारा देश हमारा देश नहीं रहा, और हम उस कैंसर और घुन को हम ही नहीं आज तक पूरी दुनिया भुगत रही है। तो हम क्या करते हैं, जब हम समाज के बीच में चर्चा करते हैं, परिवार के बीच में चर्चा करते हैं, तो हम एक पक्षीय बात करते हैं।
हर व्यक्ति के जीवन के दो पहलू होते हैं, तो अगर कोई ऐतिहासिक भूलें उस समय में हमारे बड़े लोगों से हो गई तो हमारा उत्तरदायित्व हम समाज के सामने लाएं, हम अपने बच्चों के सामने लाएं और हम उन्हें बताएं कि ऐसी ऐतिहासिक ऐतिहासिक भूलों से जो समाज बनाया है उस समाज के अंदर आज भी बहुत सारे विभेद, बहुत सारी बुराइयां ऐसी कैंसर की तरह लग गई हैं जिनका इलाज पूरी दुनिया को ढूंढने से नहीं मिल रहा है।
सर, एक चीज आपने कही कि वंदे मातरम महात्मा गांधी जी ने उस टाइम बोलने से कहीं ना कहीं मना करवा दिया या कांग्रेस ने बोलना बंद कर दिया। मेरा सवाल ये है कि वंदे मातरम अगर बोला जाता, जैसे आज भारतीय जनता पार्टी उस परंपरा को पूरी तरह निभा रही है, वंदे मातरम हर जगह बोला जा रहा है, तो अगर वंदे मातरम उस समय महात्मा गांधी बंद ना करते तो देश में कितना फर्क पड़ जाता?
उस समय पूरे देश को आजादी की लड़ाई में पूरा देश जुटा हुआ था। ये एक छोटा सा सैक्ट, एक नेता को अपीज करने का जो सिलसिला शुरू हुआ, उसकी डिमांड बढ़ते बढ़ते मोहम्मद अली जिन्ना की पाकिस्तान तक पहुंच गई और हमारे देश के तीन टुकड़े हुए। और उससे, उस दावानल से, उस अग्नि से जो पाकिस्तान पैदा हुआ वो टेरर फैक्ट्री है, वो पूरी दुनिया के अंदर टेररिस्ट एक्सपोर्ट करता है। और जब तक पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस है इस धरती पे शांति नहीं होगी, ऐसा पाकिस्तान में रहने वाले बहुत सारे मेरे मित्र।
सर, आपका आपका क्या मत है इस विषय में कि वंदे मातरम अगर ये जो jai ahuja जी का कहना है,
देखिए, जहाँ तक वंदे मातरम या इसकी बात है तो ये तो jai ahuja ने कहा, मुझे नहीं समझ है इतिहास की इतनी, और इतिहास की जिस तरह इन्होंने बातें की तो इतिहास में क्या हुआ और कैसे हुआ ये तो मैं नहीं कह सकता। लेकिन मेरा कहना ये है कि आज विश्व जिस तरह जा रहा है, विश्व जिस तरफ जा रहा है, हम सिर्फ भारत की बात नहीं करें, सारी दुनिया की बात करें और पूरे उपमहाद्वीप की बात करें, जिसमें अब हम ये चाहें कि आज की तारीख में हम इतिहास को बदल दें तो ये नहीं हो सकता। हम अगर आप ये मानिए कि हम एक भारत की बात करते हैं, एक उस भारत की जो कि चंद्रगुप्त के जमाने का था, तो सुनिए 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 मेरी बात, तो क्या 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 हम चंद्रगुप्त के जमाने का अगर भारत बनाएंगे तो हमारे यहाँ तो फिर पता लगेगा कि जे, जो जो जिन्हें आज हम अल्पसंख्यक कहते हैं वो बहुमत में हो गए।
सर क्या बदला जा सकता है? इतिहास नहीं बदला जा सकता तो क्या बदला जा सकता है? चलिए, आपके हिसाब से क्या बदला जाना चाहिए, क्या बदला जा सकता है आपकी बोली,
देखिए, बद, बदला जाना चाहिए मानसिकता।
किस प्रकार से?
मानसिकता इस तरह बदली जानी चाहिए कि हम हम ये माने कि इस देश में रहने वाले, इस दुनिया में रहने वाले सारे के सारे जो लोग हैं वो अपने अपने धर्मों को मानने के लिए स्वतंत्र हैं। ये एक व्यक्तिगत स्वतंत्रता है जो कि होनी चाहिए और जिसका मैं समझता हूं कि महात्मा गांधी पुरजोर प्रयास करते थे।
आज विरोध कहाँ है सर इस बात का?
नहीं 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 नहीं, हाँ, नहीं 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 नहीं, विरोध विरोध नहीं है, लेकिन समाज में इस तरह की भी बातें चल रही हैं, इस तरह की बातें चल रही हैं कि हम हम ये माने कि हम बिल्कुल, ये ठीक ऐसे ही है कि आप ये कहें कि एक गुलशन के अंदर सारे गुलाब ही गुलाब होंगे, इसके अलावा एक उपवन में और कोई दूसरा फूल पैदा ही नहीं हो सकता।
कोई अपने धर्म को कोई कैसे भी माने, वो विरोध नहीं है उस चीज का। सर अगर अगर जमीन को सूट कर रहा है तो गुलाब भी उगाने में कहाँ दिक्कत है? आहूजा साहब, ये आपके विषय वाला मामला आ गया है। साहब का कहना है कि सभी धर्म जो है वो एक समान है और सब धर्मों को, सर यही आपका कहना है, आप इस विषय में क्या कहेंगे?
आ, मेरा इस विषय में ये कहना है कि सभी धर्म यदि एक समान हैं और सभी विचार अगर एक प्रकार से चलते हैं और अगर इतनी सुंदर दुनिया बन जाती है तो हम और आप जो पीस लवर्स हैं, हम लोग आ, अपनी सभ्यता संस्कृति को अगर पूरा देखेंगे, साहब ने कहा कि इतिहास की बात, तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि इतिहास जो कौमें अपने इतिहास से सबक नहीं लेती हैं उनका भविष्य स्वतः ही नष्ट हो जाता है। अगर इतनी सुंदर बन, दुनिया बन जाए तो मैं भी वही चाहता हूँ। मैं एक बच्ची का पिता हूँ, मैं एक बच्चे का पिता हूँ, मैं अपने माता पिता का बेटा हूँ, मैं उनको बहुत सुंदर दुनिया, मैं मैं आपको ये कह रहा हूँ, मैं उनको बहुत सुंदर जीवन देना चाहता हूँ, मैं अपना कर्तव्य हर प्रकार से निभाना चाहता हूँ, वो पीसफुली जीवन जिए, सुंदर जीवन जिए, आनंद हो चाहूँ।
कैसी दुनिया, किस तरीके की दुनिया?
और लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह है कि दुनिया में कुछ विचार ऐसे हैं जो पूरी दुनिया में लोगों की गर्दनें काट रहे हैं। राही साहब के और मेरे कहने से सभी धर्म समान नहीं हो जाएंगे, क्योंकि जिसकी सभ्यता आपको, जिसकी संस्कृति जैसी शिक्षा देती है, उस सभ्यता संस्कृति का वैसा ही प्रोडक्ट तैयार होता है।
CityLive, a platform to sharing your thoughts.
तो प्रोडक्ट की अगर हम बात करें तो ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। कल तक जो हमारा देश था, जहां हमारी ज़मीनें थी, खेती थी, उस पाकिस्तान में जब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहली जनगणना हुई तो उस जनगणना में 16.7% हिंदू थे, जो अब 1.7% रह गए। 90% अल्पसंख्यकों का वहां पे एथनिक क्लींजिंग, सांस्कृतिक नरसंहार हो चुका है। डेटा स्टैटिक्स है। ऐसे ही हमारा देश है, हम यहाँ पे रहते हैं, हिंदू बाहुल्य देश है, हमारे भाई हैं मुसलमान। दो करोड़ सत्तर लाख थे जिस समय आज़ादी मिली, लगभग भारत में सात परसेंट के आसपास आबादी थी। अभी हमारे मुसलमान भाई भारत में पच्चीस करोड़ हो गए हैं, तो ग्रोथ देखिए आप, उस संख्या में दस गुना बढ़ोतरी हो गई है। ये समझना पड़ेगा, आप जैसे हैं आप वैसा समाज बनाते हैं, जो जैसा है वो वैसा समाज बनाता है। मेरे और आपकी इच्छा करने से चीजें नहीं होती हैं। सत्य ये है कि आपने जिनको पाकिस्तान बना करके दे दिया, आपने रातों रात जिनके साथ में इतना सब निभा लिया, वो पूरी दुनिया के साथ क्या कर रहे हैं। तो सभी धर्म समान नहीं है, इसके लिए हमको सभी धर्मों की किताबें पढ़नी पड़ेंगी। कुछ धर्म जो पूरी दुनिया में अनाचार फैला रहे हैं, उनकी किताबों में, जैसे आसमानी किताब के नौवें अध्याय की पांचवी आयत में हर व्यक्ति की गर्दन काटने जो उनके विश्वास को नहीं मानता, ऐसा लिखा हुआ। मेरी बड़े-बड़े स्कॉलर्स जो उनके धर्म के, उनसे बात हुई है, उनका ये कहना है ये चेंज नहीं हो सकता, क्योंकि ये तो
अशोक जी, अशोक जी मुस्कुरा रहे हैं हमारे साथ में। सर मैं सवाल कर लूँ एक बार, उसके बाद में आप जवाब दे दीजिएगा। मेरा सवाल आपसे ये है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान का जो बंटवारा हुआ तो विचारधारा तो दोनों तरफ ही गांधी थी, तो केवल हम ही उस उस विचारधारा के साथ में क्यों चल रहे हैं?
देखिए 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 देखिए, दोनों तरफ गांधी थी, ये बात बिल्कुल नहीं है। पा, पाकिस्तान में गांधी की कोई विचारधारा नहीं चल रही है।
नहीं नहीं, वहां चल नहीं रही है, पर सर बंटवारे से पहले तो विचारधारा दोनों तरफ गांधी थी।
पाकिस्तान नहीं नहीं, और आप गांधी की गांधी की बात गांधी की बात हम हम ही करते हैं, हमारे देश में, भारत में करते हैं, पाकिस्तान में गांधी की बात नहीं की जाती है।
हाँ, मतलब वहां नहीं करते हैं।
नहीं, कैसे करेंगे वो, ठीक है।
हाँ, ठीक बात है। हाँ,
और दूसरा, मैं मेरे युवा मित्र jai ahuja से ये भी पूछना चाहूँगा कि क्या हम पाकिस्तान बनना चाहते हैं? पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों को उनका प्रतिशत कम हो गया, बिल्कुल ठीक है, तो क्या हम पाकिस्तान बनना चाहते हैं? पाकिस्तान तो एक आतंकी देश है, एक बर्बाद देश है।
मैं मैं आपके बिहाफ पे सवाल पूछ लेता हूँ सर।
पा, पाकिस्तान पाकिस्तान तो इस समय नष्ट देश है, तो क्या हम पाकिस्तान से अपनी तुलना करेंगे?
तो सर क्या हम पाकिस्तान से तुलना करेंगे?
आशीष जी, हम पाकिस्तान से अपनी तुलना नहीं करेंगे। मैं पुनः कहना चाहूंगा कि जो कौमें जो कौमें अपने इतिहास को नहीं अध्ययन करती हैं, जो ऐतिहासिक भूलों को नहीं अध्ययन करती हैं, उन कौमों का भविष्य नष्ट हो जाता है। उसी दृष्टिकोण से मैं प्रिकॉशनल बात कर रहा हूं। परम आदरणीय राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने उन्नीस सौ सैंतालीस की 6 अप्रैल को एक भाषण दिया और उस भाषण में विषय ये था कि देश के बंटवारे पे मोहर लग चुकी थी, ट्रांसफर ऑफ पॉपुलेशन चालू हो चुका था, हिंदुओं का बड़ी बुरे तरीके से नरसंहार हो रहा था, मुस्लिमों का नरसंहार ना हो इसके लिए महात्मा गांधी ने कॉल लिया, जो बेहद अच्छी बात थी। व्यक्ति व्यक्ति को क्यों मार रहा है, आपको देश चाहिए दे दिया ना, चले जाओ वहां, जिनको जाना है जिनको नहीं जाना वो अलग विषय है। लेकिन हिंदुओं के नरसंहार पे उन्होंने ये कहा कि यदि कोई तुम्हारी बहन को रेप कर रहा है, हिंदुओं को इंगित करके कहा, तो तुम उसके पैर पकड़ लो और यदि वो तुम्हारी गर्दन भी काट देता है तो तुम मृत्यु का आवरण कर लो, लेकिन तुम्हें उसके खिलाफ हिंसा नहीं करनी है क्योंकि तुम हिंदू हो। ये हिपोक्रेसी कैसे चलेगी? ये हिपोक्रेसी मैं मेरे बच्चों को नहीं दे सकता राष्ट्रपिता के शब्दों के नाम पे। मुझे एक सबल समाज में ही अहिंसा के धर्म और सिद्धांतों का पालन होता दिखता है। आशीष जी, यदि आप सबल हैं, यदि आप सक्षम हैं, ये समाज ताकतवर है, मेरी बच्ची को मुझे हिंसक नहीं बनाना, पर मेरी बच्ची को आत्मरक्षा के लिए भी जागृत ना करूं क्या? एक 18 वर्षीय बच्ची का पिता अपनी बच्ची को यह नहीं कहे कि बेटा तुम इतनी सक्षम हो जाओ, इतनी सबल हो जाओ और इतनी सावधान हो जाओ, इतनी जागरूक हो जाओ कि तुम्हारे साथ कोई हिंसा ना कर सके, कम से कम तुम्हें यह बोध होना चाहिए। तो समाज का शत्रुबोध खत्म कर दिया।
सर आत्मरक्षा के लिए अगर कोई प्रेरित कर रहा है अपने बच्चों को तो उसमें कहाँ आपको बुराई नजर आती है?
देखिए, jai ahuja ने जो कोटेशन की बात कही वो मुझे, मैंने तो नहीं पढ़ी है, हो सकता है उन्होंने पढ़ी हो, लेकिन मुझे, मैंने भी गांधी को जितना भी पढ़ा है, गांधी पूरा तो मैंने भी नहीं पढ़ा है, बहुत लाखों शब्द हैं गांधी ने जो लिखे हैं, लेकिन गांधी ने इस तरह की बात कही, अगर ऐसी कही है तो मैं भी उनको उनके बारे में जानकारी लूंगा।
मैं पकड़ता हूँ सर।
जिस जिस तरह जो बातें हमारे मित्र jai ahuja ने कही है। और जहां तक मैं एक बात पढ़ता हूं, जब निश्चित रूप से जो लोग अपना इतिहास भूल जाते हैं वो उसको दोहराने के लिए अभिशप्त होते हैं, ये मैं उनकी बात से बिल्कुल सहमत हूं। लेकिन जब हम इतिहास में जाते हैं, हम और इतिहास में जाइए, हम इस्लाम के इतिहास से पहले हमारे देश के इस्लाम में इतिहास में जाते हैं। इस इस्लाम की बात नहीं कर रहे, इस्लाम तो अभी सत्रह सौ, अठारह सौ, इतने दो हजार वर्ष पहले की बात है। दो हमारा देश तो पाँच हजार साल साल पुराना है ना, और भी दस हजार साल पुराना। अब हम वहां जाएंगे तो वहां हमको सुर और असुर मिलेंगे।
वो तो बहुत पुराना हो जाएगा सर।
अब नहीं, नहीं, अब हो गए ना,
महात्मा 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 गांधी महात्मा गांधी छूटते चले जाएंगे। एक jai ahuja जी की बात से बात और याद आई, उस पर भी मैं चाहूंगा कि आप ही टिप्पणी करें। वो बात यह है कि साहब इन्होंने कहा कि महात्मा गांधी राष्ट्रपिता। साहब किसी के पिता अगर दुनिया को छोड़ के चले जाएं और कोई बाहर वाला व्यक्ति अगर उस घर के किसी बच्चे को ये कहता है कि तुम इस परिवार में पिता तुल्य दिख रहे हो, तो इसमें क्या समस्या है?
पिता तुल्य दिख रहे हो किसने? जैसे आपने ट्रंप साहब की बात कर रहे हैं, नहीं नहीं, ट्रंप साहब ने मोदी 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 जी के लिए कहा तो ट्रंप स्वतंत्र है, वो नहीं, कहाँ हंगामा हो रहा है?
हाँ सर, आप वहीं ले जाइए। हाँ अगर, अगर अब ये राष्ट्रपिता, हाँ हम्म, तो इतना हंगामा क्यों? तो इतना हंगामा क्यों सर?
नहीं, मोदी म, कोई हंगामा नहीं हो रहा।
सबने हंगामा कर दिया, सबने ट्रंप को कोस दिया।
नहीं नहीं, हंगा, ट्रंप ट्रंप
हमारे देश के राजनेताओं ने ट्रंप की बुद्धि के ऊपर सवाल उठा दिए। साहब हुआ ना ऐसा?
हम्म जी।
देखिए, अब फिर वो बात करें, सवाल तो उठाएंगे, कोई भी उठा सकता है, सवाल उठाने को तो सब स्वतंत्र हैं। लेकिन ट्रंप ने कहा, ठीक है, ट्रंप तो कुछ भी कह सकते हैं और किसी के लिए भी कुछ कह सकते हैं, तो ट्रंप से क्या?
चलिए सर, महात्मा गांधी, महात्मा गांधी की विचारधारा के ऊपर बात करते हैं। महात्मा गांधी के ऊपर एक पिक्चर बनाई गई साहब, जिसका कई हजार करोड़ रुपए का उस पिक्चर ने व्यापार किया। उस पिक्चर की एक सबसे खूबसूरत चीज मुझे जो लगी, उसमें महात्मा गांधी ने यह कहा था कि भाई मेरी सारी तस्वीरें गिरा दो, इमारतें गिरा दो, मेरे पुतले गिरा दो, अगर रखना है तो अपने दिल में रखो। तो सर विचारधारा सारी बात ठीक है, पर यह कहाँ तक ठीक है? क्या इसमें बदलाव नहीं होना चाहिए कि फोटो लगा के सरकारी दफ्तरों में उसके नीचे रिश्वत इकट्ठी कर ली जाती है?
देखिए देखिए, हाँ बिल्कुल, मैं मैं जो मूल बात थी वो यही थी कि महात्मा गांधी के नाम पर हम क्या कर रहे हैं। महात्मा गांधी की तस्वीर लगा के नीचे रिश्वत ली जा रही है सारे सरकारी दफ्तरों में। और देखिए फिर फिर वही बात, अब यहाँ पे मैं पार्टियों की बात नहीं कर रहा, कौन महात्मा गांधी को नहीं भुना रहा है आज, सवाल यह है। क्या आज के सत्ताधारी महात्मा गांधी को नहीं भुना रहे?
सर आज के सत्ताधारी तो है ही इसलिए कि महात्मा गांधी थे।
राज राज नहीं, राज के नहीं, मैं केंद्र की भी बात कर रहा हूं, वहां पे भी आज आप देखिए समाचार पत्रों में बहुत बड़े बड़े ब, ब, वो आए हैं।
केंद्र के लिए मैं jai ahuja जी का रुख कर लेता हूं। साहब केंद्र वाले भी महात्मा गांधी को बुनाने में लग रहे हैं, महात्मा गांधी की विचारधारा को वो भी मान रहे हैं कि हाँ सही है।
आ, आ, आशीष जी, पॉलिटिक्स है सुटेबिलिटी पे।
राजनीति का अपना एक चरित्र है और राजनीति का वैसे कोई चरित्र नहीं है। तो मैं राजनीतिक व्यक्ति नहीं हूं, मेरा राजनीति में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो मैं राजनीति की बात नहीं करना चाहूंगा। मैं फिर मूल विषय पे आऊंगा। मेरा मूल विषय ये है कि हम कैसा समाज बनाना चाहते हैं। तो मेरा ये मानना है कि आज भारत को चाइना आंख क्यों नहीं दिखा रहा, दिखाता भी है बैकफुट पे क्यों चला जाता है। इमरान खान पूरी दुनिया में घूम रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं, लेकिन उनसे बॉर्डर पे तो कुछ किया नहीं जा रहा है, क्योंकि हम एक सबल राष्ट्र हैं और हम इतने बदतमीज भी नहीं हैं, हम इतने निकृष्ट भी नहीं हैं कि हम पूरी दुनिया को गली गली में जाके कहें कि हम एटॉमिक पावर हैं। सबको पता है हम एटॉमिक पावर है और हम हमेशा कहते हैं कि एटॉमिक पावर का सदुपयोग बिजली बनाने के लिए करेंगे, राष्ट्र की तरक्की के लिए करेंगे, राष्ट्र के निर्माण के लिए करेंगे। भारत एज ए नेशन, चाहे कांग्रेस हो या बीजेपी की, दोनों पार्टियों की अच्छी बात है कि हमने अपनी शक्ति से आंखें दिखा के इसका दुरुपयोग नहीं करने की प्रयास किया ग्लोबल फोरम पे। तो मैं फिर वहीं आ जाता हूं कि जो, जो बहुत सारी चीजें वहां से चली आई, जैसे अपीजमेंट की पॉलिसी या अपीजमेंट की पॉलिटिक्स कहां से शुरू हुई, ये दिवंगत महात्मा गांधी राष्ट्रपिता उन्हीं से शुरू हुई। एक बहुत बड़े सोशल रिफॉर्मर, एक समाज के बहुत बड़े संत, आर्य समाजी संत स्वामी श्रद्धानंद, जो बहुत अद्भुत काम कर रहे थे उस समय समाज में कुरीतियां मिटाने के लिए। 23 दिसंबर 1938 को, 1926 को उनको गोली मार दी जाती है। गोली मारने वाला व्यक्ति एक फैनेटिक होता है, अब्दुल रशीद। पंजाब के किसी, पाकिस्तानी पंजाब के किसी जगह पे उनको गोली मार दी जाती है। 25 दिसंबर या 26 दिसंबर को उनकी शोक सभा होती है। उस शोक सभा में परम आदरणीय महात्मा गांधी भी जाते हैं और उस शोक सभा में महात्मा गांधी ये कहते हैं कि बहुत महान संत थे श्रद्धानंद जी, लेकिन अब्दुल रशीद भी मेरा भाई है और उसको इस बात का यदि कोई रिग्रेशन नहीं हो या पश्चाताप नहीं हो तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, फिर भी अब्दुल रशीद मेरा भाई है। जाति धर्म देख के आप हत्यारों को सर्टिफिकेट दे रहे हैं, क्यों? एक संत की हत्या हो जाती है सरेआम, एक फैनेटिक आदमी हत्या हो जाती हो कर देता है। उस समय के कई मुस्लिम नेताओं ने भी स्वामी श्रद्धानंद की हत्या को बहुत बुरी तरीके से कंडम किया, उसकी बुराई की कि एक, एक संत की इस प्रकार से हत्या हो जाना उचित नहीं है, उसको जस्टिफाई कर देना। आप कैसा देश दे के जाना चाह रहे हो हमको? आप कैसा नपुंसक समाज बनाने का प्रयास कर रहे हो अहिंसा के नाम पे? अहिंसा होनी चाहिए, हम कोई बंदूकें लेके नहीं घूम रहे हैं यहाँ पे, और हमें बंदूकें लेके नहीं घूमना।
राही साहब बड़ा बड़ा सीधा इन्होंने तो मुद्दा उठा दिया कि महात्मा गांधी कहते हैं एक गाल पे थप्पड़ मारोगे दूसरा आगे कर देंगे, पर ये कहते हैं कि अब आगे नहीं करेंगे।
देखिए, जहां तक हिंसा की बात है तो ये तो शाश्वत सत्य है कि हिंसा से मानवता नहीं चल सकती।
सबल राष्ट्र अगर हमारा है तो उसमें कहाँ दिक्कत है?
नहीं, स-, देखिए, देखिए, अब फिर सबल राष्ट्र की बात कर, कर रहे हैं हम, मैं हिंसा की बात कर रहा हूं। हिंसा से मानवता चली नहीं है और ये आप पूरी मानवता, मनुष्य जब से पैदा हुआ है तब से इतिहास से आप आज तक देख लीजिए, हिंसा की वजह से ही करोड़ों अरबों लोग इस, इस पृथ्वी पर मारे गए हैं।
हिंसा की वजह से। तो अहिंसा, अहिंसा हमारी संस्कृति है, अहिंसा एक विचार है, हमारी संस्कृति है।
बिल्कुल मारे गए हैं।
अहिंसा, हम विचारों में, मेरा और जय में विचारों का मतभेद हो सकता है, लेकिन हम ब-, ब-, परस्पर हिंसा पे उतारू नहीं होंगे।
हाँ, नहीं होंगे।
हम एक दूसरे के मत का सम्मान करेंगे, हम एक दूसरे से बात करेंगे, तर्क से हम एक दूसरे को चेष्टा करेंगे कि ये मेरी बात माने या मैं इनकी बात मानूं, लेकिन हिंसा पे कम से कम उतारू नहीं होंगे हम।
चलिए ठीक है साहब, तो हम बात कर रहे हैं कि महात्मा गांधी के विषय में, महात्मा गांधी के विचार जो हैं वो किस तरीके से आज के युग में प्रासंगिक है। साहब एक फाइनल क्लोजिंग comment, बहुत ही छोटा सा। यूथ देश हमारा गिना जाता है, सबसे ज़्यादा युवा हमारे देश में है। अगर महात्मा गांधी के कुछ विचारों को आज की डेट में इंप्लीमेंट किया जाए तो वो विचार कौन से और क्या होने चाहिए?
यूथ को तो मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं कि वो कृपया इस समाज को बाजार नहीं बनने दें। इस समाज, जब अगर ये समाज हमारा जो उपभोक्तावादी संस्कृति के अंदर बहुत तेजी से जा रहा है, अगर ये चलता गया तो देखिए, फिर मैं बात करता हूं, ये अरबों लोगों का देश है, ये डेढ़ अरब लोग रहते हैं, इतने संसाधन ही नहीं है हमारे पास। हम, हम ये सारी बहुत सारी चीज़ें, चमकीली चीज़ें तो देखती हैं, लेकिन अभी बहुत बड़ा वर्ग हमारा एकदम गहरे अंधकार के अंदर इस देश में पड़ा हुआ है, तो कम से कम वो उनका भी ध्यान रखें।
क्लोजिंग comment जय जी।
मेरा यूथ के लिए ये मैसेज है कि जीवन में एक अच्छा काम जरूर चुन लें, स्टूडेंट लाइफ में रहते हुए भी, प्रोफेशनल लाइफ में रहते हुए भी, और समाज के ऐसे किसी न किसी वर्ग के लिए सेवा का भाव रखें, उनके साथ समय बिताएं। उसके दो फायदे होंगे, एक तो उनके अंदर की अच्छाई और सच्चाई जीवित रहेगी, और दूसरा उसका सबसे बड़ा लाभ ये होगा कि आपके अपने आप में एक सेल्फ सेटिस्फेक्शन, आत्मसंतोष का बोध रहेगा। और तीसरी बात मैं हमेशा ये कहना चाहूँगा कि सत्य पर जीवन जिएं, झूठी दिखाई हुई तुष्टिकरण की तस्वीरों को तोड़ के फेंकें। हम हिंदू हों, मुस्लिम हों, सिख हों, ईसाई हों, एक दूसरे के सत्य को स्वीकार करें, एक दूसरे को सत्य कहना स्वीकार करें। ये उसको बुरा लग जाएगा इसलिए मैं सत्य नहीं कहूँगा। ऐसे, अ, जो झूठ अच्छा लगने वाले झूठ हम बोलते हैं, उससे समाज का सर्वनाश बहुत तेजी से हो रहा है, और उस सर्वनाश से यदि हम समाज को और देश को और हमारे युवाओं को बचा पाएंगे तो यही हमारे समय की तात्कालिक सबसे बड़ी उपलब्धि होगी।
तो हम अपने पैनलिस्ट दोनों का स्वा-, धन्यवाद देते हैं। राही साहब आपका धन्यवाद और सब मेरे साथ jai ahuja जी, jai ahuja जी आपका धन्यवाद। दोस्तों हम बात कर रहे हैं महात्मा गांधी की 150वीं वर्षगांठ के ऊपर। CityLive सिर्फ इतना कहेगा कि केवल और केवल 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी को याद ना रखिए, मन में रखिए, किसी भी मजबूर कमजोर की मदद करेंगे और मन में महात्मा गांधी और उनके विचार हैं तो आप आगे बढ़ सकते हैं। अगली बार फिर मुलाकात करेंगे किसी ना किसी ऐसे ही बेहतरीन विषय के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद।
CityLive, a platform to sharing your thoughts.